हेलो फ्रेंड्स, SAFAL STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और उसके साथ साथ भारत की मौद्रिक नीति और उसके साथ में हम लोग डिस्कस करेंगे rbi के मौद्रिक उपकरण या monetarytools। ये ऐसा एरिया है जहां से कोई भी एग्जाम हो एक सवाल ज़रूर पूछा जाता है। अगर आपके सिलेबस में इकोनॉमी है तो इस चैप्टर का सवाल ज़रूर आएगा। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। हम सब ये जानते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत का केंद्रीय बैंक है। केंद्रीय बैंक होने का मतलब भारत का सबसे बड़ा बैंक है। ये सभी बैंकों को बैंकों की सुविधा देता है और बैंकों के ऊपर कंट्रोल भी करता है। सबसे पहले चेक करते हैं इसकी स्थापना कब हुई। हमारे भारत में आज़ादी से पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कर दी गई थी। 1926 में एक समिति बनी जिसका नाम था हिल्टन यंग समिति। इन्होंने सिफारिश दी कि भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की जानी चाहिए। उसके बाद 1931 में एक और कमेटी बनाई गई जिसका नाम था केंद्रीय बैंकिंग जांच समिति। उन्होंने भी सिफारिश की कि भारत में rbi की स्थापना होनी चाहिए और उनकी सिफारिशें मान के सरकार ने फाइनली 1934 में rbi अधिनियम पारित किया। उस अधिनियम के अंतर्गत rbi की स्थापना हुई और 1 अप्रैल 1935 से हमारे भारत में rbi ने काम करना प्रारंभ कर दिया। उसके बाद भारत में rbi जब बना तभी से rbi भारत का केंद्रीय बैंक है और rbi का मुख्यालय मुंबई में आज के दिन स्थित है। अब अगर हम लोग ये चेक करें कि reserve bank of India basically Bharat में काम क्या-क्या करता है, इसके कार्य क्या हैं, और वही सबसे इंपॉर्टेंट है। rbi के कामों में पहला इंपॉर्टेंट काम है बैंकिंग क्षेत्र का नियामक, बैंकिंग क्षेत्र को रेगुलेट करना, जिसका मत, मतलब यह है कि बैंकिंग क्षेत्र के विकास के लिए नियम बनाना। अगर कोई भी बैंक उन नियमों को ना माने तो उन नियमों को ठीक से लागू करते हुए बैंकों के खिलाफ कार्यवाही करना, बैंकों के ऊपर दबाव बनाना, बैंकिंग क्षेत्र का स्वस्थ विकास करना। दूसरा, जिस तरह से एक आम आदमी को बैंकिंग सुविधा की ज़रूरत होती है, पैसे जमा कराना और लोन लेना, वैसे ही हमारी सरकार को भी ये दोनों सुविधाएं चाहिए होती है। सरकार को पैसा जमा कराना है तो rbi के पास जमा करा सकती है, सरकार को ऋण लेना है तो rbi से ऋण ले सकती है। ठीक ऐसे ही बैंक भी कई बार संकट में आ जाते हैं, बैंकों को पैसे की ज़रूरत पड़ती है। जब बैंकों को पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो rbi से पैसे ले सकते हैं और अगर किसी बैंक के पास एक्स्ट्रा पैसा है तो rbi के पास जमा करा सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं rbi सरकार का भी बैंक है और बैंकों का बैंक भी है। आप लोग रोज ऐसा सुनते हैं कि डॉलर के कंपैरिजन में भारत का रुपया 70 रुपये एक डॉलर हो गया या डॉलर की कीमत 72 रुपये हो गई, 75 रुपये हो गई। ये डॉलर की और रुपए की जो कीमत है इसको हम लोग नाम देते हैं विनिमय दर। तो विदेशी मुद्रा के समकक्ष भारतीय मुद्रा का मूल्य विनिमय दर या एक्सचेंज रेट कहलाता है। ये एक्सचेंज रेट ठीक से चले इस संबंध में भी rbi अपनी ड्यूटी निभाता है, तो ये rbi का एक और कदम है। इसके अलावा हमारे भारत में हम लोग भविष्य के लिए विदेशी मुद्रा को बचा के रखते हैं सो that कभी भी फॉरेन करेंसी का संकट ना आए। उस विदेशी मुद्रा भंडार में कई सारी चीज़ें रखी जाती हैं जिसमें मुख्यतः सोना या गोल्ड होता है, विदेशी मुद्रा होती है और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एसडीआर भी उसमें रखे जाते हैं। इनका संरक्षण करना भी हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी है।
अब इन सबसे कहीं इंपॉर्टेंट अहम जिम्मेदारी है जो है भारत के लिए नई मुद्रा जारी करना। हमारे भारत में जब जब नए नोट जारी होंगे तो rbi जारी करेगा। हमने करेंसी को दो भागों में बांट रखा है, एक तो धातु की करेंसी या सिक्के और एक है नोट। हमारे भारत में जब नोट छपते हैं तो एक रुपए के नोट को छो-, छोड़ के सारे के सारे नोट छापना ये काम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। एक रुपए का नोट और धातु के सिक्के ये भारत सरकार ने अपने अधीन रखा है और भारत सरकार के बिहाफ पे इनको जारी करना वित्त मंत्रालय का काम है। जब हमारे देश में rbi नए नोट छापता है तो नए नोट छापने से पहले सरकार को rbi के पास में रिजर्व रखना पड़ता है। हमारे भारत में रिजर्व रखने की जो प्रणाली आज के दिन प्रयोग होती है उसका नाम है न्यूनतम रिजर्व प्रणाली या मिनिमम रिजर्व सिस्टम, जिसके अधीन सरकार के पास में, अ, सरकार को rbi के पास में 200 करोड़ रुपए का रिजर्व रखना होता है। इस 200 करोड़ में से कंपलसरी है कि कम से कम 115 करोड़ का सोना होना चाहिए, 85 करोड़ अन्य फॉर्म में रखा जा सकता है जो विदेशी मुद्रा भी हो सकती है, बट 115 करोड़ का सोना रखे बिना बात नहीं बनेगी। इसके अलावा rbi दूसरे बैंकों को क्षमा शोधन गृह की सुविधा भी देता है, जिसको अंग्रेजी में हम क्लियरिंग हाउस बोलते हैं। इसका मतलब है कि आप लोग कई बार अपने बैंक में चेक जमा कराते हैं, आपका bank State Bank of India है, आपने चेक जमा कराया बड़ौदा बैंक का, तो दो अलग-अलग बैंक हो गए। अब उस चेक को क्लियर करके आपके अकाउंट में पैसे जमा कराना समाशोधन कहलाता है। ये सुविधा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्रदान करता है। इसके अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारे भारत में डेवलपमेंट के काम भी करता है, जैसे अगर कृषि का डेवलपमेंट करना हो तो उसके लिए स्पेशल लोन दिला देना, उद्योगों का डेवलपमेंट करना हो तो इंडस्ट्रियल लोन स्पेशल दिला देना। इस तरह से इनडायरेक्टली डेवलपमेंट फंक्शन भी वो निभाता है। लेकिन rbi का अगर सबसे अहम कोई काम है तो वो है भारत की मौद्रिक नीति का संचालन करना, मॉनेटरी पॉलिसी को बनाना, लागू करना और उसके ऊपर प्रॉपर नियंत्रण बनाए रखना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का इंपॉर्टेंट काम है। मौद्रिक नीति के माध्यम से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया महंगाई को कंट्रोल करता है, देश में लिक्विडिटी या तरलता की मात्रा को कम या ज़्यादा करता है। इसके लिए rbi कुछ उपकरणों का प्रयोग करता है जिसे हम नाम देते हैं rbi के monetarytools या मौद्रिक उपकरण। ये मौद्रिक उपकरण कौन-कौन से हैं, आइए इनको देखते हैं। rbi के मौद्रिक उपकरण बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, या तो होते हैं मात्रात्मक, जिनको हम इंग्लिश में बोलते हैं क्वांटिटेटिव, या फिर होते हैं क्वालिटेटिव या गुणात्मक। मात्रात्मक उपकरण वो होते हैं जिसमें हम सिर्फ तरलता की मात्रा को कम या ज़्यादा करते हैं। गुणात्मक उपकरण वो होते हैं जिसमें लिक्विडिटी की मात्रा को कम ज़्यादा करने के साथ-साथ हम उसके यूज़ को या उपयोग को भी तय करते हैं। मात्रात्मक उपकरणों में सबसे पहला कैश रिजर्व रेशियो या सीआरआर। कोई भी व्यक्ति जब बैंक में पैसे जमा कराता है तो ग्राहकों के द्वारा बैंक में जमा कराया गया धन बैंकों के लिए कहलाता है बैंक का मांग और अवधि दायित्व। इंग्लिश में हम बोलते हैं डिमांड एंड टाइम लाइबिलिटी। ये मांग और अवधि दायित्व का जो पैसा या जमा के रूप में जो पैसा बैंकों के पास आया, बैंक इसी पैसे को आगे दूसरे ग्राहक को लोन दे देता है। लेकिन हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहता है कि अगर आपके पास सौ रुपये जमा हुए तो सारे पैसे आप लोन के रूप में नहीं दे पाओगे, इसका कुछ हिस्सा बैंक को नगद स्वरूप में कैश के फॉर्म में rbi के पास जमा कराना होता है। अपनी जमाओं का जितना हिस्सा बैंक वाला rbi के पास नगद स्वरूप में जमा कराएगा उसको हम लोग नाम देते हैं कैश रिजर्व रेशियो सीआरआर।
इसकी रेट बार बार बदलती रहती है, फिलहाल इसकी रेट चार प्रतिशत है। ठीक ऐसे ही जितना बैंकों के पास जमा धन है उसको लोन देने से पहले उसकी एक निर्धारित राशि बैंक वालों को तरल प्रतिभूतियों में, लिक्विड सिक्योरिटीज के अंदर इन्वेस्ट करनी होती है, जिसको हम लोग नाम देते हैं S L R. S L R का रेट भी बार बार बदलता रहता है, जो फिलहाल है अठारह परसेंट। अब जब किसी बैंक को पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो बैंकों की पैसे की ज़रूरत दो प्रकार की होती है, या तो बैंकों को कम समय के लिए पैसा चाहिए अल्पकाल के लिए, या चाहिए लंबे समय के लिए। अगर बैंक को अल्पकाल के लिए पैसे चाहिए तो जिस रेट पे बैंक RBI से धन उधार लेता है उस ब्याज की दर को हम लोग नाम देते हैं रेपो रेट। और अगर बैंकों को लंबे समय के लिए पैसा चाहिए तो लंबे समय के लिए बैंक जिस रेट पे RBI से पैसे उधार लेगा उसको हम लोग नाम देते हैं बैंक रेट। ठीक ऐसे ही अगर किसी बैंक के पास में ज़्यादा पैसे हैं और वो पैसे RBI के पास जमा करा दिए जाएं तो बैंकों को RBI से जिस रेट पे ब्याज मिलता है उसको हम लोग नाम देते हैं रिवर्स रेपो रेट। जब किसी बैंक की आवश्यकता रेपो के माध्यम से पूरी ना हो पाए तो बैंक वाले अंतिम उपाय के रूप में एक और सुविधा का प्रयोग करते हैं जिसका नाम सीमांत स्थायी सुविधा या मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है। ये बैंक अपने जमाओं के एक प्रतिशत से ज़्यादा ऋण इसके अधीन नहीं ले सकता, अल्पकालीन अल्पकालीन ऋण लेने का ही एक तरीका है। और अगला मात्रात्मक उपकरण है जिसका नाम है खुले बाजार की क्रियाएं, ओपन मार्केट ऑपरेशन। खुले बाजार की क्रियाओं से मतलब होता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक निवेशक की तरह मुद्रा बाजार में या पूंजी बाजार में आ जाता है। निवेशक की भांति या तो बॉन्ड्स या प्रतिभूतियों को खरीदता है या बेचता है और उसके द्वारा महंगाई को नियंत्रित करने का प्रयास करता है, जिसे हम लोग नाम दे देते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब बात करते हैं गुणात्मक उपायों की। गुणात्मक उपायों में सबसे पहले है चयनात्मक साख या differential credit, selective credit. RBI ये चयन करता है कि किसको लोन देना है और किसको नहीं देना है। सबके लिए ऋण उपलब्ध कराने की जगह सिलेक्शन करता है, सिर्फ चयनित व्यक्तियों को ही ऋण देता है। दूसरी भाषा में मैं ये कहूँ कि RBI ये डिसाइड करता है कि अगर इस समय देश में महंगाई ज़्यादा है तो ग्राहकों को लो, लोन देने की बजाय उत्पादकों को ज़्यादा लोन दो, या फिर अगर देश में महंगाई निम्न स्तर पे है, बढ़ानी है तो ग्राहकों को ज़्यादा लोन दो। इस तरह का डिफरेंशिएशन वो करता है। और साथ-साथ ऐसा भी किया जाता है कि एक ही लोन एक क्षेत्र के लिए बारह परसेंट पे और दूसरे क्षेत्र के लिए अठारह परसेंट में, जिस क्षेत्र को हतोत्साहित करना होता है उनके लिए लोन की रेट ज़्यादा रखी जाएगी, प्रमोट करना होगा तो ऋण की रेट कम रखी जाएगी। इसी तरह से एक और है जिसका नाम है मार्जिन आवश्यकता। जब कोई व्यक्ति लोन लेने के लिए जाता है तो उसको बदले में सिक्योरिटी रखनी पड़ती है। सिक्योरिटी की राशि, गिरवी रखने की संपत्ति की राशि और लोन के बीच में जो गैप है वो मार्जिन कहलाता है। RBI इस मार्जिन को कम ज़्यादा करके महंगाई को नियंत्रित कर सकता है। RBI ऋण का आवंटन कर सकता है, जिसको हम साख की राशनिंग बोलते हैं। जैसे सभी को बीस-बीस परसेंट लोन देना है, हर क्षेत्र को लोन देना है, किसानों को चालीस परसेंट लोन देना है, इसको हम राशनिंग का नाम देंगे। अगर फिर भी कोई बैंक ना माने तो RBI उनके ऊपर नैतिक दबाव बना सकता है। नैतिक दबाव का मतलब होता है इसको ना मानने पे कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, दंड नहीं दे सकते हम। लेकिन अगर किसी बैंक में बहुत ही अनियमितताएं चल रही हो तो RBI उसके ऊपर प्रत्यक्ष रूप से कार्रवाई कर सकता है, उसको डायरेक्शन दे सकता है, क्योंकि बैंकों का नियामक है। जो बैंक नहीं मानेगा उसके ऊपर RBI कंट्रोल करने के लिए अपना हंटर चलाएगा, पेनल्टी जुर्माना लगाएगा। अब इसके साथ साथ अब हमें ये देखना है कि जिस समय देश में मुद्रास्फीति ज़्यादा हो, महंगाई ज़्यादा हो तो ज़्यादा महंगाई होने पे rbi क्या करेगा, महंगाई ज़्यादा है तो उसको कम करने की ज़रूरत है, और कम करने की ज़रूरत है तो हमें ये जो सारे अनुपात हैं ये बढ़ाने पड़ेंगे। जैसे सीआरआर को बढ़ाएंगे, सीआरआर को बढ़ाने से बैंकों की ऋण देने की क्षमता घटती है, बैंक ऋण कम देगा, कम ऋण देने से लोगों के पास में खर्च की क्षमता कम आएगी, लोग खर्च कम करेंगे, तो कम खर्चा करने से देश में महंगाई अपने आप नियंत्रित हो जाएगी। तो यूँ याद कर लीजिए कि इन सभी चीज़ों को बढ़ाया जाता है, और अगर उल्टा करना हो तो इन सभी चीज़ों को, अगर महंगाई को हमें बढ़ाना है तो इन सभी चीज़ों को हम लोग घटा देंगे। तो ये याद कर लीजिए। हम लोग जल्दी ही मिलेंगे अगली क्लास के साथ में किसी अगले चैप्टर में। तब तक के लिए आप सब इसे रिवाइज़ कीजिए। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें एनकरेज कीजिए कि हम लोग और आपके लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट ला सकें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.